Hello friends and welcome back to my channel तो आज की इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं Nifty और Bank Nifty में कल के लिए कौन से लेवल से important होने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो बहुत ही short और important होने वाली है तो वीडियो को end तक watch करें जिसकी आप यहाँ पे देख सकते हैं Angel One app में हमने login कर लिया है home में आने के बाद में यहाँ पे आपको insta trade का feature दिखाई दे रहा होगा उस पे हमें tap करना है जिसे हम उस पे tap करेंगे हमारे सामने जो है Nifty का चार्ट open हो जाएगा 15 minute time frame में देखिए दोस्तों कल के वीडियो में हमने discuss किया था यहाँ पे एक resistance level है 19,840 का देखिए हमें जो है आज के दिन में gap up opening तो देखने को मिली gap up opening के बाद में यहाँ पे यह breakout sustain नहीं किया है breakout होने के बाद फिर से जो है continuously हमें fall देखने को मिल चुका है निफ्टी आज के दिन में बहुत ज़्यादा fall हमें निफ्टी में देखने को मिला अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 19,600 का एक important support है कि पहले भी जो है निफ्टी इसी level पे support लेके जो है पहले भी bounce कर चुका है exactly फिर भी इसी level पे आने के बाद में यहीं से उपर के और जो हमें bounce करता हुआ दिखाई दे रहा है possibility ज़्यादा रहे कि यहाँ से उपर के और हमें यहाँ पे तेजी देखने को मिल जाए in case 19,600 का support zone जो है break होता है तो यहाँ से हमें continuously fall देखने को मिल सकता है next जो support zone ने 19,500 पे होने वाला है दोस्तों यह तो हो गया निफ्टी का अब हम discuss कर लेते हैं bank nifty के बारे में तो इस पे हमें tap करना है जिसे हमें इस पे tap करेंगे bank nifty का 15 में टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन हो जाएगा देखे दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको कली बताया था 46,300 का एक resistance zone है उपर के side में आप देख सकते हो इसी level पे आने के बाद में multiple time हमें यहीं पे rejections देखने को मिल रहे हैं आज भी exactly gap up opening के बाद में resistance phase करके फिर से हमें यहीं से गिरावट देखने को मिल चुकी है और यहाँ पे एक important support zone भी था यहाँ पे break होता हुआ दिखाई दे चुका है अभी देखे नीचे के side में 45,500 से लगके 45,600 का एक important support zone है यहीं पे support लेके फिर से हमें उपर के और bank nifty में भी bounce देखने को मिल सकता है in case यह support zone अगर break होता है तो यहाँ से हमें और भी fall bank nifty में देखने को मिल सकता है तो अभी देखे दोश्तों यह support and resistance जो zone में आपको बता है बहुत ज़दा important है अगर आप अपने chart पे draw नहीं किये तो draw करके रख लीजिए इंस्टा trade feature का use करके आप directly यहीं से buy call और buy put कर सकते हैं अभी हमें मान लीजिए buy call करना है इस तरह से interface show करेगा आप अगर से call को buy करके hold करना चाहते हैं तो carry forward में करेंगे अगर sim day by sim day sell करना चाहते हैं आप intra day में करेंगे यहाँ पे lot size दिया है 25 का यहाँ पे bank nifty का है तो यहाँ पे जो हम one enter करेंगे और नीचे में आप देख सकते हो limit और market का option दिया है limit याने के आप अपने मनबसंद price पे सको खरीद सकते हो जैसे किसकी price चल रही है 110 अगर आप इसको buy करना चाहते है 105 पे तो यहाँ पे आप enter करेंगे जब भी इसकी price यहाँ पे आ जाएगी आपका order execute हो जाएगा अब market rate क्या होता है market rate याने के जो भी इसकी current price चल रही होती है उसी पे directly आपका order जो है execute हो जाता है simply हमें यहाँ पे buy pay touch करना है buy pay touch करने के बाद confirm आ जाएगा confirm पे touch करने के बाद हमारा order जो है successfully execute हो जाएगा तो दोस्तों यह जो वीडियो बनाएगी यह सिर्फर सिर्फ educational purpose के लिए बनाए गई है जब भी आप कोई भी stock में future options में entry का plan करें तो अपने financial advisor से consult करके ही उसमें entry बनाए और अभी तक आपने angel one में dmat account open नहीं किया है तो link जो है description box में दे दी है उस link का यूज़ करके आप free में dmat account भी open कर सकते हैं तो दोस्तों आज की एस वीडियो में सिर्फ इतना ही था वीडियो अच्छा लागए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में तो जो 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 में वीडियो में